Hello student, welcome to Happy Biology class. Student, आज का जो नोटिफिकेशन है वो जारी किया गया है कार्यालय आयुक्त उच्च शिक्षा विभाग, इंद्रावती भवन, नवा रायपुर, अटल नगर, छत्तीसगढ़ से। और ये जो नोटिफिकेशन है स्टूडेंट वो दिनांक छब्बीस सात दो हज़ार इक्कीस को जारी किया गया है, ठीक है, जिसमें बताया गया है, क्या बताया गया है देखिए विषय में हम लोग देखते हैं, ठीक है। प्रदेश में उच्च शिक्षा विभाग के अधीन संचालित समस्त राजकीय निजी विश्वविद्यालय, शासकीय निजी महाविद्यालय में भौतिक रूप से, ध्यान दीजिए स्टूडेंट, भौतिक रूप से शिक्षण कार्य प्रारंभ करने की अनुमति। मतलब पहले जो ऑनलाइन क्लासेस हो रहे थे, अब आप लोग के क्या होने वाले हैं, ऑफलाइन क्लास होंगे, ठीक है। क्या होंगे, ऑफलाइन क्लास होंगे। कब से होंगे, तो चलिए नीचे देखते हैं कब से होने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है क्या, देखिए दो आठ दो हज़ार इक्कीस, मतलब दो अगस्त से भौतिक रूप से शिक्षण कार्य प्रारंभ करने की अनुमति प्रदान की गई है। तो आप लोग के लिए, सभी स्टूडेंट के लिए गुड न्यूज है, ठीक है, बहुत ही बड़ी खुशखबरी है कहना चाहिए, क्योंकि आप लोग का जो ऑनलाइन क्लास हो रहा था उसमें आप लोग को अच्छे से आ, समझ नहीं आता था, जो पढ़ाई हो रही थी आप लोग की, ठीक है, ऑनलाइन में उतने अच्छे से समझ में नहीं आता है और हम लोग को भी पढ़ाने में आप लोग को अच्छा नहीं लगता ऑनलाइन माध्यम से, ठीक है, क्योंकि आप लोग को समझाने में हम लोग को क्या होती है, थोड़ा सा समस्या उत्पन्न होती है और आप लोग को भी समझने में क्या होती है, थोड़ा समस्या उत्पन्न होती है, प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तब क्या होगा आप लोग का दो अगस्त से, कितना से, दो अगस्त से भौतिक रूप से आप लोग का क्या होगा, शिक्षण कार्य जो शिक्षण कार्य हैं सब क्या हो जाएंगे, प्रारंभ हो जाएंगे। उसकी अनुमति जो इंद्रावती भवन रायपुर जो उच्च शिक्षा विभाग है वो दे दिया है, ठीक है। और इसमें आप लोग को एक चीज़ और बताया गया है, उसको आप लोग ध्यान देने वाली बात है। तो इसमें कोरोना जो अभी काल चल रहा है, आप लोग को पता है क्या है, कोरोना काल चल रहा है, ठीक है। तो इसमें कुछ गाइडलाइन जारी किया गया है जिसको आप लोग को ध्यान में रखना है। तो क्या क्या गाइडलाइन जारी किया गया है उसको हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिए। देखिए थोड़ा सा इसका पीडीएफ अच्छे तरीके से नहीं आया तो थोड़ा उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा स्टूडेंट। देखिए यहाँ लिखा है, उपरोक्त शिक्षण संस्थानों में पोस्ट ग्रेजुएट, मतलब जो पीजी के जो क्लासेस हैं, ठीक है, जैसे एमएससी, एमए, एमकॉम, ठीक है, उनकी कक्षाएं 2 अगस्त 2021 से ऑनलाइन, ठीक है, क्या ऑफलाइन, सॉरी, किस किससे, ऑफलाइन मोड में प्रारंभ की जाएगी। और अंडर ग्रेजुएट जो आप लोग का क्या है, अंडर ग्रेजुएट मतलब जो यूजी क्लासेस है, मतलब बीए फर्स्ट, बीएससी, ठीक है, ये सब बीए, बीएससी, बीकॉम जो होते हैं, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, अंडर ग्रेजुएट कहते हैं। वो कक्षाएं पंद्रह दिन बाद चरणबद्ध रूप से प्रारंभ की जाएगी। मतलब पहले क्या होगा, दो अगस्त को क्या होगा, जो पीजी क्लासेस हैं, एमए, एमएससी, एमए, ठीक है, एमकॉम, ये सब क्लास चालू हो जाएंगे। लेकिन उसके पंद्रह दिन के पश्चात क्या होगा, आप लोग के जो क्लास है B A B S C B com उनके क्लासेस स्टार्ट होंगे, ठीक है। ये पहला उनका क्या है, शर्त है। फिर दूसरा देखिए, एक कक्षाएं उन्हीं जिलों में प्रारंभ की जाएगी जिनमें कोरोना की पॉजिटिविटी दर, मतलब जो पॉजिटिव रेट है, ठीक है, कितना होना चाहिए, सात दिनों में एक प्रतिशत से कम होना चाहिए। कितना होना चाहिए सर, एक परसेंट से कम होना चाहिए। उसी जिला में क्या होगा, ऑफलाइन माध्यम से आप लोग की कक्षाएं चालू हो जाएगी, क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। ओके स्टूडेंट, उसके बाद देखिए, विद्यार्थियों को कक्षाओं में एक दिवस के अंतर पर बुलाया जाएगा। और क्या है, एक दिन गैप कर करके आप लोग को बुलाया जाएगा। क्यों बुलाया जाएगा ऐसा, क्योंकि अभी कोरोना काल चल रहा है। और उसके अलावा और क्या है, तो देखिए, प्रतिदिन केवल आधी संख्या में ही विद्यार्थी बुलाए जाएंगे, मतलब आधे जनसंख्या को आज तो आधा जनसंख्या को कल बुलाया जाएगा, मतलब दो दिन में पूरे स्टूडेंट आ पाएंगे कॉलेज, ठीक है। उसके बाद देखिए, किसी विद्यार्थी को यदि क्या है, सर्दी, खांसी, बुखार है तो उनको कक्षा में आने नहीं दिया जाएगा, ठीक है। ऐसा गाइडलाइन जारी किया गया है इसके तरफ से, उच्च शिक्षा विभाग की ओर से। ओके स्टूडेंट, उसके बाद देखिए, ऑनलाइन कक्षाएं यथावत संचालित की जाएगी। और ध्यान दीजिए, आपकी जो ऑनलाइन क्लासेस हैं वो तो कंटिन्यू रहेगी ही रहेगी, उसके साथ साथ ऑफलाइन भी क्लासेस चालू हो जाएगी, ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा। और देखिए, किसी विद्यार्थी के लिए उपस्थिति अनिवार्य नहीं, हाँ, क्या है, उपस्थिति अनिवार्य नहीं होगी, ठीक है, मतलब किसी विद्यार्थी के लिए उपस्थिति अनिवार्य नहीं, मतलब जो मन करता है वो आ सकते हैं, अगर मन नहीं करता तो नहीं भी आ सकते हैं, ठीक है, उनके ऊपर ये छोड़ दिया गया है, कहना चाहिए, ठीक है। केंद्र सरकार तथा राज्य सरकार द्वारा समस्त समय समय पर जारी कोरोना के संक्रमण से बचाव के निर्देशों का पूर्णतः पालन सुनिश्चित किया जाए और जो कोरोना काल के जो गाइडलाइन है उसका पालन करना भी अनिवार्य होगा, ठीक है। सभी शिक्षण संस्थाओं के कमरों की साफ सफाई ठीक प्रकार से की जाए, ये सब निर्देश दिया गया है उच्च शिक्षा विभाग इंद्रावती भवन रायपुर से, ठीक है स्टूडेंट। तो ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा? अगर वीडियो आप लोग को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने अधिक से अधिक दोस्तों को शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है, ताकि इस प्रकार के और इसके अलावा और भी कुछ अदर जो नोटिफिकेशन है उसकी जानकारी आप लोग को मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।